हेलो एंड जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है पवन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल TECH Traju। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जहां पे बात करने वाले हैं सीआईएसएफ की सैलरी के बारे में। तो अगर आपका भी सिलेक्शन जो है सीआईएसएफ में हुआ है, आप जो है वो न्यू कैंडिडेट हो और ट्रेनिंग की तैयारी कर रहे हो, तो आपके मन में ज़रूर से ये सवाल उठेगा कि आप जो है वो देश की सेवा करने जा रहे हो, लेकिन आपको जो है वो कितनी सैलरी मिलेगी। कहीं ना कहीं सैलरी भी आपके लिए यहाँ पे मायने रखती है। देश की सेवा करने का शौक़ तो हर किसी को होता है, लेकिन किसी किसी को ही मौका मिलता है। तो कहीं ना कहीं सैलरी भी मायने रखती है कि हमें कितनी जो है वो सैलरी मिलेगी आफ्टर ट्रेनिंग। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको जहाँ पे यही बताने वाला हूँ, जहाँ पे ओरिजिनल पे स्लिप के साथ मैं आपको जहाँ पे बताऊँगा कि CISF GD constable में जो आपको सैलरी मिलती है आफ्टर ट्रेनिंग वो आपको कितनी मिलती है। तो जहाँ पे मैं एक स्लिप आपको दिखाऊंगा जो कि 2000 जहाँ पे अभी की है, अभी की 2021 की है, जो कि 2021 की है और फोर्थ मंथ की है, यानी चौथे मंथ की पे स्लिप है, जो कि एक स्क्रीनशॉट जहाँ पे मेरे पास आया है। तो मैंने सोचा कि आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दूँ। तो मैंने पहले भी आपको बताया था कि ट्रेनिंग टाइम सैलरी के बारे में मैंने पहले भी आपको बताया है, तो वो आपको अराउंड जो है वो पच्चीस हज़ार के करीब मिलती है ट्रेनिंग टाइम सैलरी। लेकिन आफ्टर ट्रेनिंग जब आप कंप्लीट हो जाती है आपकी ट्रेनिंग, तो आपकी जो है वो आप जो है वो अपनी ड्यूटी देते हो, तो उस टाइम जो आपको सैलरी मिलती है वो आज के इस वीडियो से बिल्कुल आपको क्लियर हो जाएगा। तो एक कांस्टेबल जीडी रैंक के जो सोल्जर होता है उसको कितनी सैलरी मिलती है उसके बारे में हम जहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले आप जहाँ पे ऊपर देख सकते हो सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स यानी कि सीआईएसएफ। उसके बाद यहाँ पे आप जहाँ पे salary for the month of यानी कि फोर्थ मंथ ऑफ दो दो हज़ार इक्कीस। इसके बाद यहाँ पे पे स्केल की बात करें इक्कीस हज़ार सात सौ और उनहत्तर हज़ार सौ यानी कि ये पे स्केल रहने वाला है आपका। और इसके बाद जहाँ पे नेम जहाँ पे हाइड किया हुआ है और जहाँ पे कौन सी कांस्टेबल जीडी की आप यहाँ पे साफ देख सकते हो। तो अब बात करते हैं जहाँ पे कितनी पे आपको जो है वो मिलती है। तो बेसिक पे जो आपकी रहने वाली है वो आप यहाँ पे देख सकते हो चौबीस हज़ार पाँच सौ है। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे आपको जो है अलाउंसेस देखने को मिलते हैं, जिसमें कि आपका डीएनएस अलाउंसेस यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे टीपीटी अठारह सौ, D A and T P T वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके अलावा जब आप जब देखोगे तो जहाँ पे बेसिक पे जो आपको मिलती है वो मैंने आपको बता दिया चौबीस हज़ार पाँच सौ। इसके अलावा डीपी, इसके अलावा डीए टीपीटी और जहाँ पे D D D A and T P T. और जहाँ पे आप जब थोड़े से नीचे आओगे तो और भी कुछ जब कुछ अलाउंसेस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जैसे हार्ड शिप अलाउंसेस जो आपको मिलता है वो जहाँ पे मिला है इनको नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। तो जहाँ पे टोटल जो सैलरी बनी है इनकी वो बनी है यहाँ पे पैंतालीस हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपीज़, जिसमें से आप देख सकते हो अठतीस सौ अठारह जो आपकी डिडक्शन हुई है, यानी कि आपकी कुछ पेमेंट जो है वो काटी जाती है, जो कि बाद में आपको जो है वो मिल जाती है। जब आप रिटायर होते हो उस टाइम आपको जो है मिल जाती है। तो जहाँ पे जो टोटल सैलरी बन रही है वो जो बन रही है पैंतालीस हज़ार आठ सौ पैंतीस, और इसमें से जो रिडक्शन होके जो नेट सैलरी जो मिल जो अभी मिली है 2021 में, तो वो आप जहाँ पे देख सकते हो बतालीस हज़ार एक सौ यानी बतालीस हज़ार सतारह रुपये जो है वो सैलरी मिली है। तो अभी 2021 में जो जीडी कांस्टेबल रैंक के जो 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 पोस्ट हैं उस पर जो अभी सैलरी मिली है आफ्टर यानी कि सारे रिडक्शन वगैरह कर काट के उसमें से टैक्स वगैरह काट के सब कुछ, तो वो आपको बाई हैंड जो सैलरी मिलने वाली है वो अभी अभी जो मिल रही है वो मिली है बताईस बतालीस हज़ार सतारह रुपीस, यानी कि बतालीस हज़ार रुपये जो सैलरी मिली है 2021 में सी एस एम में। तो अगर आपका भी जहाँ पे सी एस एम में सिलेक्शन होता है, जहाँ फिर आप जो सी एस एफ की सैलरी के बारे में सोच रहे थे कितनी पेमेंट मिलती है, तो मैंने जहाँ पे आपको बिल्कुल क्लियर बता दिया है बतालीस हज़ार सैलरी यानी चालीस बतालीस हज़ार के करीब जो है आपकी सैलरी रहने वाली है। जब आपकी की पोस्ट जो है वो आप अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट कर लोगे उसके बाद जो आपको सैलरी मिलेगी वो इतनी ही मिलेगी, तो इससे ज़्यादा ही बढ़ेगी, इससे कम नहीं हो सकती। जो है वो हर साल जो है बढ़ती ही है सैलरी। तो आप मान के चलो कि जब आपकी ट्रेनिंग सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा तो आपकी जो पे जो सैलरी होगी वो बतालीस हज़ार प्लस ही रहने वाली है। तो फिलहाल इस वीडियो में मैंने आपको यही जहाँ पे बताना था कि सैलरी के बारे में। तो I hope कि जहाँ पे सारे डाउट आपके क्लियर हो चुके होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हो, उसका रिप्लाई मैं जहाँ पे देने की कोशिश करूँगा। और अगर आपको वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो। तो बाकी अपनी सेहत का ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।